Lhasa ki aur सारांश Class 9। इस पाठ में लेखक राहुल सांकृत्यायन बताते हैं कि वह तिब्बत जाने के लिए नेपाल के जिस रास्ते को उपयुक्त समझते थे, हमारे देश की वस्तुएँ भी उसी रास्ते से तिब्बत जाया करती थी। वहां पूरे रास्ते में पुराने किले थे, जहां चीनी फौजें डेरा डाले हुए थी। वहां रूढ़िवादिता का कोई नामोनिशान नहीं था। वहां की औरतें पर्दा नहीं करती थी। वहां जाति पाति, धर्म, छुआछूत नहीं है। और सबसे अच्छी बात कि वहां के लोग बहुत मददगार होते हैं, चाहे वे अपने जानने वाले हो या अनजान, वे सभी की सहायता करते हैं। तिब्बत का विशेष पेय पदार्थ चाय है, जिसे आप जैसे चाहे वैसे ही बनवा सकते हैं। लेखक राहुल सांकृत्यायन की भेंट मंगोल की एक भिक्षु सुमति से होती है, जिन्हें वहां के रास्तों का बहुत ही अच्छी समझ है, क्योंकि वह पहले यहाँ आ चुके हैं। वे एक भिखारी के भेष में थे, फिर भी उन्हें रहने के लिए एक अच्छी और सुरक्षित जगह मिल गई थी। परंतु जब वह पांच वर्ष के बाद एक समय यात्री के भेष में घोड़े पर सवार होकर इसी रास्ते से आए, तब किसी ने उन्हें रहने के लिए जगह तक नहीं दी। लेखक बताते हैं कि अगले दिन उन्हें और सुमति जी को तिब्बत की एक सबसे अधिक ऊंचाई वाली जगह, जिसका नाम था थोला, को पार करना था, जो कि अत्यधिक ऊंचाई के साथ साथ अत्यधिक जोखिम भरा भी था, जिसकी कुल ऊंचाई सोलह हजार से सत्रह हजार फीट थी, जिसके कारण दूर दूर तक कोई गांव नहीं था। इसी बात का फायदा उठाकर खतरनाक डाकू यहाँ आराम से आवास कर सकते थे। लोगों से छिपने की जगह तथा सरकार की नरमी की वजह से यहाँ अक्सर आने जाने वाले यात्रियों की मौके पर लूटपाट करके उनके खून कर दिए जाते थे। क्योंकि डाकू यहाँ भिखारी के वेश में थे, इसलिए हत्या की उन्हें परवाह नहीं थी, लेकिन ऊंचाइयों का डर बना रहता था। दूसरे दिन वे पहाड़ की खड़ी चढ़ाई पर चढ़ने के लिए अपने घोड़ों पर सवार होते हैं और एक जगह पर चाय पीते हैं। फिर दोपहर तक सत्रह से अठारह हजार फीट ऊंचे डाड़े पर पहुंच जाते हैं।
उन्हें दक्षिण पूरब की ओर बिना बर्फ और हरियाली के नंगे पहाड़ दिखे और उत्तर की ओर पहाड़ों पर कुछ बर्फ दिखी। सबसे ऊंची जगह पर पत्थरों के ढेर रंग बिरंगे कपड़े की झंडियों से सजा डाड़े के देवता का स्थान और जानवरों के सींग दिखे। उतरते वक्त लेखक राहुल सांकृत्यायन का घोड़ा धीरे धीरे चलने की वजह से पीछे रह गया था। जैसे ही वे आगे बढ़े तो आगे दो रास्ते फूट रहे थे। जिस रास्ते को लेखक ने चुना उस पर काफी दूर चलने पर पता चला कि वह रास्ता गलत है, इसलिए लेखक को वापस हटना पड़ा और तब सही रास्ते पर चलने लगे, जिसके कारण उन्हें गांव पहुंचते पहुंचते शाम हो गई। वहां सुमति गुस्से से लाल थे और लेखक राहुल सांकृत्यायन की बहुत देर से प्रतीक्षा कर रहे थे। फिर लेखक कहते हैं कि इसमें उनकी कोई गलती नहीं है, परंतु सुमति बहुत जल्द ही शांत हो गए। लंकोर में वह सही स्थान पर रुके थे। वहां उन्हें चाय, सत्तू और थुक्पा का आदि पदार्थ खाने को मिला। लेखक राहुल सांकृत्यायन के अनुसार अब वे एक ऐसे दुर्गम स्थान पर थे जो पहाड़ों से घिरे टापू की तरह लग रहा था। सामने एक छोटी सी पहाड़ी दिखाई पड़ती थी जिसे तिंगी समाधि गिरी के नाम से जाना जाता था। आसपास के गांव में सुमति के बहुत से जान पहचान के रहने वाले थे। वे उनसे मिलना चाहते थे, लेकिन लेखक ने उन्हें मना कर दिया और ल्हासा पहुंचकर पैसे देने का वादा किया। सुमति मान गए और उन्होंने आगे बढ़ना शुरू किया। अगली सुबह उन्हें कोई भी सामान ढोने वाला नहीं मिला। आग बरसती धूप में उन्हें चलना पड़ रहा था। उस जगह की धूप बहुत कठोर थी। उनका सिर धूप से तिलमिला रहा था और पीछे कंधा ठंडा पड़ा था। उन्होंने पीठ पर अपना सामान लादा और सुमति के साथ शेकर विहार की ओर चल दिए। तिब्बत की जमीनें कई छोटे बड़े जागीरदारों के हाथों में बंटी हुई है। इनका अधिकांश हिस्सा मठों में मिला हुआ है। अपनी अपनी जागीर में हर जागीरदार कुछ खेती स्वयं ही करते थे, जिसके लिए मजदूर उन्हें बेगार में ही मिल जाते थे। उनके सारे रखरखाव एक भिक्षु देखता था और वह जागीर के आदमियों के लिए राजा से कम नहीं होता था। लेखक शेकर की खेती के मुखिया भिक्षु नमसे से बहुत प्यार से मिले। वहां वे एक मंदिर में गए जहां बुद्धवचनानुवाद की हस्तलिखित 103 पोथियां रखी हुई थी। वही लेखक का आसन भी लगाया गया। फिर लेखक उसे पढ़ने में लग गए।
इसी बात का मौका देख सुमति ने अपने यजमान, जान पहचान के लोग से मिलकर आने के लिए लेखक से पूछा, जिसके लिए लेखक मान भी गए थे। दूसरे दिन सुमति अपने यजमानों से मिलने निकल गए और फिर उसी दिन दोपहर तक लौट आए। फिर उन्होंने अपना अपना सामान अपने पीठ पर लादा और भिक्षु नमसे से विदाई लेकर चल पड़े।